जल बिना इस दुनिया में जीना सबका मुश्किल है। अपनी नहीं भविष्य की सोचो, भविष्य भी इसमें शामिल है। कुदरत के द्वारा धरती पर हमारे जीवन के लिए जल एक अनमोल उपहार दिया गया है। धरती पर मौजूद हर चीज़ और सभी जीव जंतुओं को पानी की ज़रूरत है, जैसे इंसान, जानवर, पेड़ पौधे, कीड़े मकोड़े और दूसरे जीव जंतु। इसलिए धरती पर जीवन के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए जल का संरक्षण और बचाव बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि जल के बिना जीवन संभव ही नहीं है। आपने अक्सर लोगों को पानी के संरक्षण के लिए बहस करते या भाषण देते तो सुना ही होगा, पर शायद ही आपने कभी किसी को इसके लिए कुछ करते भी देखा हो। पर कुछ लोग आज भी हैं जो अलग-अलग संस्थाओं के माध्यम से पानी को बचाने के लिए पूरे मन से लगे हुए हैं। Walk For Water organisation उन्हीं में से एक है। इस संस्था ने जल के महत्व को समझने व इसके संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय जल दिवस पर दिल्ली के इंडिया गेट पर Walk For Water event का आयोजन शुरू किया, जिसमें हजारों लोग हिस्सा लेते हैं। पानी को बचाने की ज़रूरत के इस अभियान में डेढ़ किलोमीटर की वॉक भी शामिल है। Walk For Water organisation की अस्तित्व और इसके उद्देश्य के बारे में चर्चा करते हुए ऑर्गेनाइजेशन के उत्तर प्रदेश के जोनल हेड श्री पंकज अरोड़ा ने बताया कि Walk For Water दो हज़ार सोलह से ही शुरू हुआ है और अब तक देश भर में इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ लगभग अठारह लाख लोग जुड़ चुके हैं। इन्होंने बताया कि ऑर्गेनाइजेशन का मुख्य उद्देश्य लोगों को जल संरक्षण के प्रति प्रेरित करना है।
ये मूवमेंट के बारे में मैं ये बताना चाहूँगा कि ये एक वर्ल्ड वाइड मूवमेंट है। हमने ये इसको पिछले साल शुरू किया। पिछले साल ये तेलंगाना और बाकी साउथ इंडिया में पूरा ये मूवमेंट चली, जिसके अंतर्गत हम लोग अठारह लाख लोगों को एक साथ जोड़ पाए इस मूवमेंट के साथ, और हमने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया तीन सौ दो किलोमीटर का ह्यूमन चेन बना करके। साथ ही साथ जो Walk For Water organisation है, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसने तेलंगाना आदि प्रांत के अनेकों गांवों के अंदर सोलह हज़ार आठ सौ बोरवेल जो सूख चुके थे उनको रिचार्ज किया है। सत्ताईस हज़ार rooftop rain water harvesting structure खड़े किए हैं, और उसके साथ ही हमने इतने आने वाले स, ये समय के अंदर हमने एक पॉइंट तीन बिलियन लीटर पानी सेव किया है।
इसके अलावा हम स्कूल और गाँवों को अडॉप्ट करते हैं। वहाँ जो water स्ट्रक्चर ख़राब हो गए होते हैं या पानी की और दूसरी कोई समस्या आ गई होती है तो वो वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट लगाते हैं, आर ओ फिल्ट्रेशन प्लांट लगाते हैं और सी एस आर के उपक्रम के माध्यम से बहुत सारे स्कूलों को अडॉप्ट करवाते हैं। हमारा जो मोटो है वो है universal access to clean drinking water to all on this planet. और हम चाहते हैं कि ये पानी जो हमारा सबसे प्रेशियस रिसोर्स है ये कंजर्व हो और जो पृथ्वी का जो बायोलॉजिकल इकोलॉजिकल बैलेंस बिगड़ा है वो वापस से रिस्टोर हो।
पानी को लेकर चल रही इस मुहिम से अब देश की युवा पीढ़ी भी पानी को लेकर जागरूक होती जा रही है। नई पीढ़ी को ये नागवार गुजरने लगा है कि जिस तत्व को कुदरत ने मुफ्त में सबके लिए दिया, आज उस पानी को हमें खरीद कर पीना पड़ता है।
This organization is looking after one of the most important causes and problems of the world, जिसको कई बार अनदेखा कर दिया जाता है। दिल्ली में पानी की किल्लत सबसे ज़्यादा है। यहाँ रहकर मुझे पता है यहाँ पानी किस तरह मिलता है। यहाँ पर पैसों में पानी खरीदा जाता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। Walk For Water अगर ऑर्गेनाइजेशन है जिसने पिछले साल मुहिम उठाई थी कि वो हर जगह पानी की किल्लत के बारे में अवेयरनेस फैलाएगी और बहुत ज़्यादा ये लास्ट ईयर साउथ में सक्सेसफुल भी हुई थी। इस साल नॉर्थ में पहली बार ये ऑर्गेनाइजेशन आई है इस एम के साथ कि यहाँ पर भी अपना परचम फहराए और सबको बताए कि what is a water scarcity all about and the measures we can use. It is Walk for Water is even collaborated with different organizations such as SMAT, which are looking after providing water replenishing programs at different places. Rainwater harvesting programs have been also invested at the different places, and they look after to provide all the best facilities to the people where the water is not available easily. Delhi में पानी की प्रॉब्लम को फेस करना बहुत बड़ी बात होती है। यहाँ पे पानी की बहुत प्रॉब्लम रहती है। This is a small program which we have started है and I think it will go on for years and I feel privileged to be a part of Walk for Water.
Walk for water में यूथ के जुड़ने को लेकर हंसराज कॉलेज की विद्यार्थी पल्लवी चौहान कहती हैं कि ऑर्गेनाइजेशन ने इस मुहिम के साथ युवा पीढ़ी को जोड़कर काफ़ी अच्छा कदम उठाया है। इन्होंने कहा कि मुहिम के साथ जुड़े युवा अपने परिवार, दोस्तों व आसपास के लोगों में पानी बचाने का संदेश फैला सकते हैं।
मैं Walk For Water से पिछले दो ढाई महीनों से जुड़ी हुई हूँ। यहाँ पर बच्चों, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है। बच्चों को बच, मतलब बच्चों से लोग उठाया है, यूथ से उठाया है बच्चों को, ताकि वो इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ सके और अपने फ्रेंड्स में, अपने फैमिली मेम्बर्स में ये इन्फॉर्मेशन और ये अवेयरनेस स्प्रेड कर सके कि हमें पानी बचाना चाहिए। हमें छोटी छोटी चीज़ों से शुरू करना चाहिए। जैसे हम ब्रश कर रहे होते हैं तो हम टैप क्लोज नहीं करते, हम शावर ले रहे होते हैं तो हमें बकेट से यूज़ करके शावर लेना चाहिए। मतलब हम छोटी छोटी चीज़ों में ध्यान नहीं रखते और हम ये बोलते हैं कि हम पानी बचाएंगे, बट सरकार को ब्लेम करते हैं हर दूसरी बात पे। लेकिन हमें हमें खुद के तरफ से एक इनिशिएटिव लेना चाहिए, हमें स्टेप लेना चाहिए। Being the youth of the nation and the future of the country, हमें अपने छोटे छोटे यूजर्स में, जैसे कि ब्रश कर रहे हैं, पानी उससे बचाना है, आप गाड़ी धो रहे हो तो वो सब, फार्मर्स हैं तो फार्मर्स वो deep water irrigation system use कर सकते हैं स्प्रिंकलर्स के साथ में। तो इसलिए जब तक अगर हम हम कदम नहीं उठाएंगे तब तक ये पानी बच नहीं सकता। हमें पढ़ा था पिछले एक दो साल पहले कि पचास साल के अंदर हमारे बच्चों के लिए पानी नहीं बचेगा, तो अगर बचेगा नहीं तो हम दूसरे प्लानट में कैसे शिफ्ट करेंगे। Think about the people who are below poverty line, उनका उनका क्या हो पाएगा। तो ये बहुत बड़ा फ्यूचर प्रॉब्लम है। अदर देन इंटरनेशनल कोलैबोरेशन हमें बेसिक चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए।
दूसरी ओर युवा पीढ़ी इस बात को लेकर भी नाराज है कि पानी की कमी के बावजूद समाज का संपन्न वर्ग इसके दुरुपयोग को काबू में नहीं कर रहा है।
आप ज़्यादातर देखते हो कि भारत में आ, अभी भी मोस्टली पीपल ऐसे हैं जिन्हें पीने के लिए पानी प्रोवाइड नहीं हो पाता। जब भी उसका एक कारण है कि मतलब आ, जो भी बड़े लोग होते हैं वो पानी को ज़्यादा वेस्ट करते हैं, जिसके कारण छोटे घरों तक पानी नहीं पहुंच पाता है।
धरती पर पानी सीमित है और हमें इस पानी को बचाना है, जिससे सही जगह पर इसका सही इस्तेमाल हो सके और इसके लिए हम सबको आज शपथ लेनी होगी।
कि मैं जल बचाऊंगा और जल को बुद्धिमानी से इस्तेमाल करूंगा।